तो आज के इस वीडियो में स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चन नंबर 26 से। तो पिछले वीडियो के अंदर क्वेश्चन नंबर 25 तक हमने कर लिए थे, ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन तक आपने होपफुली प्रैक्टिस कर लिए होंगे, अच्छे से समझ लिए होंगे। तो एक्सरसाइज एट बी का क्वेश्चन नंबर 26 देखते हैं। इसमें आपको क्वेश्चन में दिया हुआ कहता है कि भाई x ई की पावर x, x ई की पावर x और अपॉन में दे रखा है आपको वन प्लस एक्स प्लस में वन का होल स्क्वायर, इसको हमें इंटीग्रेट करना है। अब इसको इंटीग्रेट करने के लिए जब भी आपके पास e की पावर x आएगी और ऐसे दो फंक्शन दे रखे हों तो यहाँ पर जो इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स का जो स्पेशल फार्मूला था वो वाला यहाँ पर बन सकता है। अगर आपके पास एफ एक्स है और उसका डेरिवेटिव साथ में आपको दे रखा है, इन टू में e की पावर x है, तो हमारा जो आंसर आता है सीधा e की पावर एफ एक्स इंटू में एफ एक्स इंटू में e की पावर x प्लस में c, ये हमारा आंसर आ जाता है। तो यहाँ पर ई एक्स को आप अलग करो, x अपॉन में x अपॉन में x प्लस वन का स्क्वायर, यहाँ से इसको दो फंक्शन में कन्वर्ट करके देखो कि वो प्रॉपर्टी बनती है या नहीं बनती है। तो वो प्रॉपर्टी बनाने के लिए आपको जो डिनोमिनेटर है ना उसकी हेल्प से आपको न्यूमिनेटर में चेंजेस करने हैं। डिनोमिनेटर में x प्लस वन है तो ऊपर भी आप x प्लस वन बनाओ। अब ये प्लस वन अपनी तरफ से कर रहे हैं तो उसको बैलेंस करने के लिए माइनस वन कर दो, divided by x plus one का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर जो x प्लस वन बना वो एक अलग टर्म है और x प्लस वन का स्क्वायर इसको अलग कर दो और इसको अलग कर दो, इनटू में e की पावर x dx। अब यहाँ पर ये हो जाएगा कैंसिल, तो ये बनेगा आपके पास वन अपॉन में x plus one minus one upon x plus one का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर अगर आप उस प्रॉपर्टी को चेक करोगे तो इसका डेरिवेटिव करने पर ये आपके पास बनेगा, तो इसका डेरिवेटिव करने पर ये बन रहा है, तो ये एफ एक्स है, तो हमारा आंसर होना चाहिए one upon x plus one into में ई की पावर x प्लस के। तो यहाँ ऑप्शन में देखो हमारे पास है e की power x upon x plus one plus k, यानी ऑप्शन नंबर ए इसमें हमारा आंसर बनेगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में x raise to power four है प्लस थ्री अपॉन एक्स है, तो x raise to power four plus three upon x, इसको हमें इंटीग्रेट करना है। तो इसका इंटीग्रेशन हो गया x raise to power five upon five, और अपॉन में जब x होता है खाली तो इसका इंटीग्रेशन हो जाता है लॉग x प्लस में आ गया k, तो ऑप्शन इसमें आया हमारे पास ये वाला वन अपॉन फाइव एक्स की पावर फाइव प्लस में थ्री लॉग एक्स प्लस में के, तुम्हारा ऑप्शन बना इसमें बी पार्ट। ठीक है, उसके बाद अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट्थ जो क्वेश्चन है इसके अंदर इवेल्युएट करना है आपको one minus x cube upon में x, one minus x cube upon x, इसको इवेल्युएट करना है। तो आप वन माइनस एक्स क्यूब के ना ऊपर आइडेंटिटी यूज़ कर लो। आइडेंटिटी करोगे तो ए का क्यूब करेंगे वन आ जाएगा, इसका क्यूब करेंगे ये आ गया, फिर होता है minus three a square b, तो ये बनेगा थ्री एक्स, फिर प्लस थ्री ए बी का स्क्वायर और डिवाइडेड बाय हो गया एक्स। तो ये जो डिवाइडेड बाय एक्स है ना, इसको आप सबके साथ अलग अलग कर दो, ऐसे one upon x minus x cube upon x minus three x upon x plus three x square upon x. यहाँ पर ये कैंसिल हो गया, यहाँ पर ये कैंसिल, यहाँ पर कैंसिल होके बनेगा स्क्वायर। अब इंटीग्रेट करेंगे वन अपॉन एक्स का तो आ जाएगा लॉग एक्स और एक्स स्क्वायर का आ जाएगा एक्स क्यूब अपॉन थ्री, खाली थ्री है तो इसका आ जाएगा थ्री एक्स और थ्री एक्स का आ जाएगा three x square by two plus में के। तो आंसर हो गया आपके पास, देखो log x minus three x x cube upon में थ्री, तो प्लस में three x square by two. ये एक्स क्यूब अपॉन में थ्री नहीं दे रखा है इसमें, एक टर्म ये दे रखी है, दूसरी टर्म ये दे रखी है माइनस थ्री एक्स, तीसरी टर्म ये दे रखी है, एक्स क्यूब अपॉन में थ्री ये वाली टर्म नहीं दी हुई है, ये भी हमारे आंसर में होनी चाहिए पर, क्योंकि जब आप इसको फैक्टराइज करोगे और इसमें जब आइडेंटिटी लगाओगे तो ये वाली टर्म तो बनेगी बनेगी, तो आंसर में हम्म, ये वाली टर्म भी है, यहाँ ऑप्शन में नहीं है ये वाली टर्म, और ऑप्शन में आंसर आपको दे रखा है डी, ठीक है, तो नन ऑफ these यहाँ पर आंसर आएगा हमारा। Question number 29, the equation of the curve in the form y equals to f x if the curve passes through the point one zero and f dash x equals to two x minus one. यहाँ से आपको बताना है कि भाई ये जो कर्व है इसमें से कौन सा कर्व ऐसा होगा कि passes through the point this, इस पॉइंट से वो पास कर रहा है और उसका एफ डैश एक्स ये आ रहा है। तो अब यहाँ पर देख लो, एक तो ये पॉइंट देखोगे यहाँ सेटिस्फाई करके कि कौन सा पॉइंट है। यहाँ पर है आपके पास वन जीरो, अगर x की जगह वन करते हैं y की जगह जीरो करते हैं, यहाँ पर मैंने करा y की जगह जीरो, इधर आ गया वन माइनस वन, तो इससे ये पॉइंट सेटिस्फाई हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर हम करेंगे तो ये जीरो जीरो हो गया, x की जगह वन हो गया, इससे पॉइंट सेटिस्फाई नहीं हो रहा, इससे भी पॉइंट सेटिस्फाई नहीं हो रहा, तो हमारा आंसर ये होना चाहिए। इसका डेरिवेटिव और निकाल के देख लो आप। अब इसका एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव करोगे तो टू एक्स आ गया और एक्स का डेरिवेटिव करेंगे तो वन आ गया, तो डेरिवेटिव में यही आपसे पूछ रहा है टू एक्स माइनस वन, तो डेरिवेटिव भी हमारा बन रहा है और जो पॉइंट है वो भी सेटिस्फाई हो रहा है, दोनों काम हमारे ऑप्शन ए से हो रहे हैं, तो ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन बनेगा ए।
थर्टीएथ क्वेश्चन में कहता है two x plus five, two x plus five को इंटीग्रेट करना है, ये इसकी लिमिट दे रखी है। तो इसको जब हम इंटीग्रेट करेंगे आ जाएगा two x square by two plus five x, limit होगी फोर टू वन। फोर यहाँ पुट करोगे फोर फोर सिक्सटीन, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फिर माइनस का साइन, वन पुट करेंगे तो वन प्लस फाइव, तो इधर से आ गया thirty six minus six, answer आ गया थर्टी, ऑप्शन बना इसमें आपका सी। थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन में इसमें कहता है कि आपको इंटीग्रेट जो करना है <clears throat> उसमें लिमिट आपको दे रखी है वन टू टू, ऊपर फंक्शन है टू एक्स, नीचे फंक्शन है वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो हमने प्रॉपर्टीज़ में ये पढ़ा था कि अगर नीचे वाली टर्म का एग्जैक्ट डेरिवेटिव आपको ऊपर मिलता है, न्यूमरेटर में मिल जाता है, तो इसका जब डेरिवेटिव ऊपर मिलेगा तो आंसर आ जाएगा लॉग में, log one plus x square. Limit है यहाँ पर टू टू वन, तो पहले आप यहाँ पर टू पुट करेंगे तो ये बन जाएगा वन प्लस में टू का स्क्वायर यानी फोर, तो वन प्लस फोर आ गया फाइव, माइनस का साइन आएगा। अब वन पुट करेंगे तो वन प्लस वन टू। अब यहाँ पर लॉग की प्रॉपर्टी आप लगाओगे तो इसको इकट्ठा करके हम लिख सकते हैं लॉग फाइव अपॉन में टू। बेस में जैसे आंसर में बेस में ई लगा हुआ है तो बेस में ई लगा दो या मत लगाओ, उससे कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं। तो हमारा आंसर आ गया। इसमें के नहीं लगाना है, के नहीं लगाना है क्योंकि डेफिनेट इंटीग्रल है, तो लॉग फाइव अपॉन में टू ये हमारा आंसर बन रहा है इसमें ए। ठीक है, बी में भी हमारा आंसर बन सकता था लेकिन उसमें के लगा रखा है इसलिए वो आंसर हमारा बिल्कुल भी नहीं बनेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में इंटीग्रेट करना आपको थ्री एक्स प्लस फोर को, लिमिट आपको दे रखी है जीरो टू फोर। अब थ्री एक्स प्लस फोर को इंटीग्रेट करेंगे तो जैसे रूट एक्स को करते हैं सेम उसी तरह करो क्योंकि लीनियर फंक्शन है। तो इसमें एक्स की जो पावर होती है वो ऐड हो जाएगी यानी थ्री बाई टू हो गया, और इस पावर का रेसिप्रोकल आपको यहाँ पर लिखना होता है। अब यहाँ पर एक काम और करना है क्योंकि एक्स का कोफिशिएंट थ्री है तो इसको थ्री से और आपको डिवाइड कर देना है, और लिमिट है इसकी जीरो टू फोर। तो यहाँ टू अपॉन में नाइन ये तो कांस्टेंट हो गया, इसको तो बाहर निकाल दो, अंदर रह गया आपके पास थ्री एक्स प्लस में फोर की power three by two, limit zero to four. तो पहले आप लिमिट फोर पुट करो, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन की power three by two minus zero put करेंगे तो फोर की पावर थ्री बाई टू। अब जो सिक्सटीन की पावर थ्री बाई टू होता है तो ये तो बन जाएगा आपके पास फोर का क्यूब यानी सिक्सटी फोर, और फोर की पावर थ्री टू बनेगा एट, तो सिक्सटी फोर में से एट माइनस करोगे ये आ जाएगा फिफ्टी सिक्स, तो फिफ्टी सिक्स टू ज़ा वन वन टू अपॉन में नाइन, तो वन वन टू अपॉन में नाइन ऑप्शन बन रहेगा इसमें बी।
थर्टी थ्री क्वेश्चन में, थर्टी थ्री में आपको इंटीग्रेट करना है, ऊपर x प्लस टू है, नीचे x प्लस वन है। तो यहाँ पर जब इंटीग्रेशन हम करेंगे तो उसमें दिक्कत ये आ रही है कि ऊपर वाले की डिग्री और नीचे वाले की डिग्री दोनों की डिग्री सेम है, तो डिग्री दोनों में से न्यूमरेटर की डिग्री कम होनी चाहिए तभी हम इंटीग्रेट करेंगे। तो x प्लस टू को आप ऐसे लिख लो, या तो प्रॉपर डिवाइड करो लॉन्ग डिवीजन मेथड से, या फिर आप सीधा इसको बैलेंसिंग करके टू को ऐसे लिख सकते हो x plus one plus one. अब जो डिनोमिनेटर है उसको इसके साथ आप अलग कर दो और इसके साथ अलग कर दो, ये कैंसिल हो जाएगा, वन बचेगा। वन का इंटीग्रेशन x और one upon x plus one का इंटीग्रेशन आ जाएगा log of x plus one, limit आ गई जीरो टू टू। तो आप टू यहाँ पर पुट करेंगे तो आ गया टू प्लस में लॉग थ्री, फिर माइनस का साइन, जीरो पुट करेंगे तो इधर जीरो हो जाएगा, इधर आ जाएगा लॉग वन, और लॉग वन की जो वैल्यू होती है ये भी जीरो होती है, तो ये तो सारा जीरो हो गया, आंसर आ गया two plus log three, two plus log three, option बना इसका बी। थर्टी फोर्थ क्वेश्चन में इंटीग्रेट करना है आपको वन अपॉन ई स्क्वायर, ये दे रखा है आपको लिमिट डी एक्स अपॉन में x one plus log x का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर कोई डायरेक्ट फार्मूला तो हमारा बन नहीं रहा, तो यहाँ पर लेकिन ये जो फंक्शन है वन प्लस लॉग एक्स, इसका मैं अगर डेरिवेटिव करूंगा तो इसके लॉग एक्स का डेरिवेटिव होता है वन अपॉन एक्स, और वन अपॉन एक्स आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो यानी इसको आप पुट कर लो t, one plus log x को टी पुट कर लो। यानी जब कोई और मेथड ना लग रहा हो, डायरेक्ट कोई इंटीग्रेट ना हो रहा हो, तो आप ये देखो कि फंक्शन में कोई डेरिवेटिव कहीं पर दिया हुआ है नहीं दिया हुआ, जिसका डेरिवेटिव दिया है उसी को टी पुट कर दो। तो लॉग एक्स का डेरिवेटिव हो गया one by x d x equals to d t, तो डी एक्स की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से एक्स इंटू में डी टी, तो यहाँ पर एक्स की जगह आ गया डी एक्स इंटू में डी टी और नीचे आ जाएगा एक्स, और ये बन गया आपके पास टी का स्क्वायर। अब ये जो लिमिट है, जब हम पुट करते हैं तो लिमिट को भी चेंज करना पड़ता है। लिमिट को कैसे चेंज करेंगे, जो लोअर लिमिट वन है, जब आप उसको यहाँ पर डालोगे तो वन प्लस लॉग वन, और लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है, तो वन प्लस जीरो वन ही रहेगा। और यहाँ पर है ई स्क्वायर, जब आप यहाँ ई स्क्वायर डालोगे तो ये बनेगा one plus log e square, और ये टू आगे आ जाएगा one plus two log e, log e की वैल्यू वन होती है तो ये आ जाएगा वन प्लस टू, यानी इसकी लिमिट बनेगी थ्री। तो अपर लिमिट थ्री बन गई, लोअर लिमिट वन आ गई, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया, टी स्क्वायर को आप ऊपर ले जाओ, ये बनेगा टी की पावर माइनस टू, इसको इंटीग्रेट करो तो टी की पावर माइनस वन अपॉन में माइनस वन, लिमिट आ गई वन टू थ्री, माइनस बाहर निकाल दो और टी की पावर जो माइनस वन है इसको आप ऐसे लिख लो वन अपॉन टी, नीचे लाओगे तो पावर इसकी पॉजिटिव हो जाएगी, आप डायरेक्ट इंटीग्रेशन करके भी लिख सकते हो ये।
अब लिमिट अप्लाई करो, पहले थ्री पुट करेंगे तो वन अपॉन थ्री आ गया, फिर वन पुट कर देंगे तो वन माइनस थ्री यानी माइनस टू बाई थ्री और बाहर एक माइनस लग रहा है तो plus two by three answer आ जाना चाहिए। तो ऑप्शन बना इसमें हमारा D. Question number thirty five, ऊपर दिया हुआ है आपको x प्लस वन और x plus four, x plus one x plus four divided by root x. तो ऊपर यहाँ पर दोनों टर्म्स को पहले आप मल्टीप्लाई कर लो, तो मल्टीप्लाई करके आपके पास आ जाएगा x square plus five x plus में फोर। अब ऊपर वाले की डिग्री ज़्यादा है क्योंकि पावर वहाँ पर एक्स की ज़्यादा है, नीचे पावर हाफ है, तो आप या तो डिवाइड करो या फिर सेपरेट कर दो। नीचे अगर सिंगल टर्म है तो सेपरेट करो, सबसे बढ़िया तरीका। X square upon root x, five x upon root x और फोर अपॉन रूट एक्स। इसको इंटीग्रेट करते हैं। यहाँ पर पहले सिंप्लीफाई करो थोड़ा सा। एक्स की पावर ये टू है, नीचे हाफ है, तो पावर माइनस करेंगे तो एक्स की पावर आएगी थ्री बाई टू। यहाँ पर ये एक्स है, ये रूट एक्स है, तो ऊपर रूट एक्स रह जाएगा। इसको आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि इसका इंटीग्रेशन डायरेक्ट होता ही है। अब इसका इंटीग्रेशन करते हैं तो ये आ जाएगा एक्स की पावर फाइव बाई टू और इसका रेसिप्रोकल आगे मल्टीप्लाई हो जाएगा प्लस फाइव, एक्स की पावर हाफ है, इसको इंटीग्रेट करेंगे तो एक्स की पावर एक ऐड होने के बाद थ्री बाई टू, फिर इसका रेसिप्रोकल यहाँ आ गया plus four root x, one upon में रूट एक्स जो होता है उसका इंटीग्रेशन होता है टू रूट एक्स, लिमिट लगा दो जीरो टू फोर। तो जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पर फोर पुट करेंगे तो ये बन जाएगा टू अपॉन में फाइव, फोर की power five upon two, ten upon three, four की power three upon two, eight square root of four. Zero put करोगे यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर तो सब कुछ जीरो ही हो जाएगा। अब जो पावर फ्रैक्शन में फोर की पावर वन अपॉन टू अगर हम सॉल्व करते हैं, फोर की पावर वन अपॉन टू मतलब उसका स्क्वायर रूट, तो वो तो टू आ जाएगा। तो नीचे वाला जो टू है वो तो इससे ख़त्म हो गया, ये टू बन जाएगा। अब टू की पावर ये फाइव है तो ये बनेगा थर्टी टू। यहाँ पर टू की पावर थ्री बन गया, ये आ गया एट। यहाँ पर स्क्वायर रूट ऑफ फोर करेंगे टू आ गया, टू एट जा सिक्सटीन, तो ये बन गया आपके पास sixty four upon five, eighty upon three plus sixteen. तो एलसीएम में फिफ्टीन आएगा, एलसीएम में फिफ्टीन सिर्फ एक यहीं पर ही है, तो यही आंसर होना चाहिए। फिर भी चेक कर लेते हैं एक बार। फिफ्टीन एलसीएम आया तो थ्री से इसको मल्टीप्लाई करेंगे, इधर से फाइव से, और फिफ्टीन से इसको कर दें, इन सबको ऐड किया आपने तो ये बन गया टू और आ गया नौ और चार तेरह, एक बचेगा, एक और एक दो, चार छः, छः और दो आठ। अब पंद्रह से अगर आप इसको डिवाइड करो, मैं इसके हिसाब से अगर चलूँ, फिफ्टीन फाइव से सेवेंटी फाइव हो गया, एट्टी थ्री में से सेवेंटी फाइव माइनस करेंगे तो आ जाएगा एट आ जाएगा, तो एट्टी टू बन गया फिर से, फिर सेवन बचेगा एलसीएम, तो देखो आंसर हमारा ये बन गया डी। तो यह क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। अब थर्टी सिक्स जो क्वेश्चन है उसके अंदर कहता है आपको, उसके अंदर कहता है कि the equation of curve which passes through this point, equation जो बतानी है कर्व की वो इस पॉइंट से पास करनी चाहिए, and has the slope four x minus three, और उसका slope four x minus three होना चाहिए at any point x y. तो आप उसको सॉल्व करने की बजाय ऑप्शंस को यूज़ करो। आप पहले तो ये चेक कर लो कि जो पॉइंट वन थ्री है ये किस इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। ठीक है, I think equation आपको शायद वाइट कलर में आ रहा है तो शायद दिख नहीं रही है, तो पहली इक्वेशन मैं लिख देता हूँ यहाँ पर अलग से। ये हमारे पास पहली इक्वेशन है और पॉइंट हमें दे रखा है वन थ्री। तो वन थ्री अगर हम चेक करते हैं, सारे इक्वेशन में वन थ्री चेक करेंगे, फिर जिससे सेटिस्फाई ये हो जाएगी फिर उसका स्लोप निकाल के देख लेंगे। या आप पहले स्लोप निकाल के देख लो। स्लोप क्या कर रहा है, स्लोप है four x minus three, slope का मतलब होता है डेरिवेटिव, तो आप स्लोप निकाल लो। अगर मैं इसका स्लोप करूंगा तो ये आ जाएगा थ्री टू ज़ा six x square minus three, तो ये स्लोप हमारा नहीं आ रहा, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। जो बी ऑप्शन आपको दिया हुआ है इसमें कहता है y equals to two x square minus three x plus four, इसका स्लोप निकालेंगे मतलब डेरिवेटिव करेंगे तो ये आ जाएगा फोर एक्स माइनस थ्री, यही हमारा स्लोप वो कह रहा है। ठीक है, तीसरा भी एक बार चेक कर लेते हैं कि उससे भी स्लोप हमारा आ रहा है या नहीं आ रहा है। तीसरा पॉइंट है x equals to two y square minus three y plus four, तो यहाँ पर x का डेरिवेटिव वन, इसका करेंगे four y d y by d x minus three d y by d x, तो इससे भी हमारा स्लोप वो नहीं आ रहा, तो ये भी हमारा ऑप्शन नहीं है, तो यही हमारा ऑप्शन बनेगा या फिर नन ऑफ these बनेगा। अब ये हमारा ऑप्शन बनेगा या नहीं बनेगा, इसके लिए जो पॉइंट था वन थ्री वो इसमें सेटिस्फाई करके देख लो। y की जगह रख दिया हमने थ्री, x की जगह रखा वन, तो यहाँ से आ गया टू प्लस में four six, six minus three three, तो दोनों साइड बराबर आ गई, यानी ऑप्शन बनेगा इसमें बी, बी हमारा राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में यहाँ पर कहता है कि भाई f five minus x d x और एफ एक्स डी एक्स, ये इसकी आपको वैल्यू फाइंड करनी है। तो जो आपके पास प्रॉपर्टी होती है, प्रॉपर्टीज ऑफ डेफिनेट इंटीग्रल, अगर हम उन प्रॉपर्टीज़ को यहाँ पर लगाएं इन दोनों में से किसी एक में प्रॉपर्टी वो लगा दो। तो प्रॉपर्टी में क्या था, जब ए टू बी होता है, प्रॉपर्टी में होता है हमारे पास ऐसे ए टू बी होता है एफ एक्स डी एक्स, तो इन दोनों का सम करके, इन दोनों का सम करके हम x में x को माइनस कर देते हैं, तो इन दोनों की वैल्यू बराबर रहती है। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर कर देते हैं, यहाँ पर कर देते हैं, वो आसान रहेगा। इन दोनों का सम करा हमने, तीन और दो का सम आ गया पाँच, तो ये आ गया एफ फाइव माइनस एक्स। और जो आपको पहले टर्म दे रखी है ये भी यही दे रखी है, एफ फाइव माइनस एक्स। जब दोनों टर्म सेम आ गई, एक प्लस में एक माइनस में, तो कट जाएगा, आंसर आ जाएगा जीरो, ऑप्शन बनेगा बी। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, इसमें आपको क्वेश्चन में दिया हुआ कि x minus one upon x square into e की पावर x। तो यहाँ e की पावर x हो गया, जो सबसे पहला क्वेश्चन आज के वीडियो में करा था स्पेशल फॉर्म, जो बाय पार्ट्स होता है उसकी स्पेशल फॉर्म बनाने के लिए हम इसको अलग अलग कर देते हैं। x upon x square minus one upon x square, e की पावर x तो मल्टीप्लाई इससे हो ही रहा है, इससे ये कैंसिल हो गया, बच गया one upon x minus one upon x square e की power x d x. One upon x को अगर आप इंटीग्रेट डिफ्रेंशिएट करते हो, वन अपॉन एक्स का डेरिवेटिव ये होता है minus one upon x square, तो इस फंक्शन का डेरिवेटिव अगर साथ में दिया होता है तो आंसर हमारा सीधा बन जाता है एफ एक्स इंटू में ई की पावर एक्स प्लस में सी। तो ई की पावर एक्स अपॉन में एक्स कहाँ पर है हमारे पास, सी की जगह यहाँ के लगा रखा है, तो ऑप्शन आएगा हमारा ए। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में, थर्टी नाइन में आपको दिया हुआ है इसने ई की पावर x दिया हुआ है, यहाँ पर x log x है plus one divided by x. तो यहाँ पर भी e की पावर x है, तो वही प्रॉपर्टी, वही प्रॉपर्टी यहाँ पर फिर बनने वाली है। e की पावर x को तो आप कुछ मत करो, आप इन दोनों टर्म्स को सेपरेट कर दो, इसको सेपरेट किया, इसको सेपरेट किया। जहाँ भी देखो ना e की पावर x के साथ में कुछ कुछ मल्टीप्लिकेशन में अगर डायरेक्टली कुछ समझ में आता है तो ठीक है, नहीं तो ये वाली प्रॉपर्टी बना के हमेशा चेक करो। x से ये कैंसिल, अब आपके पास पहले आ रहा है log x और log x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स होता है, तो इसका डेरिवेटिव ये है, तो ये एफ एक्स हो गया, तो आंसर आया हमारा log x into ई की पावर x प्लस में c। ठीक है, log x इंटू में ई की पावर x प्लस में c या प्लस में k, बात एक ही है, तो थर्टी नाइन का आंसर हो गया ए।
क्वेश्चन नंबर 40, इसमें लॉग एक्स स्क्वायर, यहाँ पर लॉग एक्स स्क्वायर जो लगा हुआ है ना, वो, अ, स्क्वायर जो लगा हुआ है एक्स के ऊपर लगा हुआ है। एक पीछे भी हमने क्वेश्चन किया था जो लास्ट वीडियो थी, उसमें होल स्क्वायर था, यहाँ पर इसके ऊपर स्क्वायर है, तो इसके ऊपर स्क्वायर है तो आप 2 को आगे ले आओ, प्रॉपर्टी लगा दो लॉग वाली, तो ये बन जाएगा 2 लॉग एक्स। और लॉग एक्स का जो इंटीग्रेशन होता है वो होता है एक्स इंटू में लॉग एक्स माइनस वन, तो ये 2 तो बाहर रहेगा ही, ये आ जाएगा एक्स इंटू में लॉग एक्स माइनस वन। अब यहाँ पर देख लो कौन सा ऑप्शन आपके पास आ रहा है, two x log x minus one. इसका इंटीग्रेशन कैसे निकालते हैं, पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था लॉग एक्स का, और उसमें मैंने आपको बताया भी था कि इसको आप डायरेक्टली याद कर लो, आपके काम आएगा बहुत। तो आपके काम यहाँ पर आ रहा है, अगर याद नहीं किया तो याद कर लो, अभी भी याद कर लो। लॉग एक्स का इंटीग्रेशन होता है एक्स इंटू में लॉग एक्स माइनस वन, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 41 जो आपको दिया हुआ है उसमें कहता है एक्स इंटू में लॉग एक्स। अब यहाँ पर एक्स के साथ लॉग एक्स मल्टीप्लाई हो रहा है, तो खाली लॉग एक्स नहीं है, एक्स इंटू लॉग एक्स, तो यहाँ दो फंक्शन मल्टीप्लाई हो रहे हैं, कुछ और प्रॉपर्टी डायरेक्टली नहीं बन रही, तो बाय पार्ट्स पर हम जाएंगे। तो बाय पार्ट्स में ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया। First function as it is रहता है, सेकंड का इंटीग्रेशन करते हैं, माइनस फर्स्ट का डेरिवेटिव करेंगे और सेकंड का इंटीग्रेशन करेंगे। फर्स्ट लॉग एक्स है, उसका डेरिवेटिव होगा वन अपॉन एक्स, इससे ये हो जाएगा कैंसिल। अच्छा, लिमिट भी दे रखी है वन टू टू, लास्ट में पुट कर देंगे सीधा, log x into x square by two minus x का इंटीग्रेशन करेंगे, एक्स स्क्वायर बाई टू आएगा, एक टू पहले से यहाँ पर है तो एक्स स्क्वायर बाई फोर, और लिमिट आपको दे रखी है वन टू टू। अब सीधा यहाँ पर आप टू पुट कर दो तो ये बनेगा लॉग टू और टू का स्क्वायर आ जाएगा फोर अपॉन में टू, इधर आ जाएगा टू का स्क्वायर फोर अपॉन फोर, फिर माइनस का साइन, वन पुट करेंगे तो लॉग वन हो जाएगा, लॉग वन होता है जीरो, तो सीधा इसको जीरो कर दो, ये आ जाएगा माइनस वन बाय फोर। तो यहाँ से आ जाएगा, इसको इससे कैंसिल करेंगे तो ये बनेगा टू लॉग टू, ये आ जाएगा माइनस वन, इधर से आ जाएगा प्लस वन बाय फोर। तो इन दोनों को आप सॉल्व कर सकते हो, टू लॉग टू को तो आप ऐसे ही रहने दो, इधर से सॉल्व करेंगे माइनस फोर प्लस वन यानी माइनस थ्री बाय फोर। तो ऑप्शन में देखो two log two minus three by four, option है इसमें सी, ये हमारा आंसर है। फोर्टी सेकेंड क्वेश्चन है, इसमें, इसमें देखो हमें जो क्वेश्चन है वो ऐसे दिया हुआ है, यहाँ वन टू टू है और इधर x square minus one upon x square और ई की power x plus one by x है। तो क्वेश्चन दिखने में बड़ा भयंकर सा लग रहा है, ये क्या क्वेश्चन दे दिया, ना तो इसमें बाय पार्ट्स लग रहा ना पार्शियल फ्रैक्शन लग रहा, तो क्या करें, तो क्या करें। तो यहाँ पर आपको जो सब्स्टिट्यूशन वाली जो प्रॉपर्टीज मैंने बताई थी उसमें एक चीज़ बताई थी, अगर ई की पावर एक्स ना होकर कुछ और है तो उसी को आप टी पुट कर दो। तो यहाँ पर ई की power x plus one by x है तो आप इसी को टी पुट करो, X plus one by x को टी पुट करेंगे तो x का डेरिवेटिव तो हो गया वन और वन अपॉन एक्स का हो गया minus one upon x square. इसका एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो ये आएगा x square minus one upon x square d x equals to d t. अब देखो ब्रैकेट के अंदर क्या है, x square minus one upon x square और डी एक्स, इसकी जगह और इसकी जगह हटाकर सारा कुछ हटाकर डी टी आ गया। तो ये क्या बन गया, ये रह गया ई की पावर टी और इन दोनों की जगह हटाकर आ गया डी टी। अब आपने x को चेंज करा है t में तो लिमिट को भी चेंज करना पड़ेगा। यहाँ पर वन है तो इधर पुट करेंगे वन प्लस, ये भी वन ही हो जाएगा, तो वन प्लस वन टू, तो लोअर लिमिट आ गई टू। अगर आप टू पुट करोगे तो यहाँ पर टू है, यहाँ पर प्लस में वन बाई टू है, two plus one by two यानी बन जाएगा फाइव अपॉन टू, तो अपर लिमिट आ गई ये। ई की पावर टी का इंटीग्रेशन ई की पावर टी ही रहेगा, लिमिट ये लग गई, तो ई की पावर फाइव अपॉन टू में से माइनस कर देंगे ई की पावर टू। अब ऑप्शन में आपके पास देखो यहाँ पर ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, कुछ सिंप्लीफाई कर रखा है, ई की पावर टू कॉमन निकाल रखा है। चलो ई की पावर टू कॉमन निकाल दो, तो ई की पावर टू जब आप कॉमन निकालोगे तो ये फाइव बाई टू है, फाइव बाई टू का मतलब हो गया two and half, two and half ये मतलब हुआ। तो जब मैंने ई की पावर टू कॉमन निकाला तो ई की पावर हाफ रह गया अंदर, ई की पावर हाफ का मतलब है ई की पावर, ई की पावर हाफ रह गई, तो इसका मतलब हो गया, अभी हम पावर में लिख देते हैं फिर इसको रूट में लिख देंगे, और यहाँ से रह गया वन। अब ई की पावर हाफ को लिखा हुआ है रूट में, तो ये रह गया ई की पावर टू और रूट ई माइनस वन। तो हमारे पास ऑप्शन इसमें बनता है पहले वाला ही फोर्टी टू का ए। फोर्टी थ्री में, फोर्टी थ्री में बहुत सिंपल सा ही क्वेश्चन दिया हुआ है, थ्री एक्स स्क्वायर को इंटीग्रेट करना है। अब थ्री एक्स स्क्वायर को अगर आपको इंटीग्रेट करना है, लिमिट है जीरो टू टू, तो आ जाएगा three x cube upon three, limit zero to two, इससे कैंसिल, टू की पावर थ्री करेंगे एट, जीरो करेंगे तो जीरो हो जाएगा, यानी आंसर आ जाएगा एट, ऑप्शन बनेगा सी। फोर्टी फोर, फोर्टी फोर में इंटीग्रेशन करना है हमें two minus x one minus x का होल स्क्वायर, फिर ई की पावर एक्स। अब यहाँ पर देखो फिर ई की पावर एक्स वाला आ गया, यानी फिर इससे बाय पार्ट्स की जो स्पेशल फॉर्म है फिर वो बन गया। तो आपको जो नीचे जो डिनोमिनेटर है उसके हिसाब से न्यूमरेटर को सेट करना है। यहाँ पर है वन माइनस एक्स, तो ऊपर जो टू आ रहा है इस टू को हम ऐसे लिख सकते हैं one plus one minus x. अब इसको कर देते हैं हम सेपरेट, तो ये वन जो है इसको अलग कर दो, one upon one minus x का स्क्वायर, और ये प्लस वन माइनस एक्स है इसको कर दो आप अलग।
अब यहाँ पर वन माइनस एक्स तो इससे कैंसिल हो गया। अब ये वाली जो टर्म है इसको मैं पहले लिख रहा हूँ, वैसे तो आप किसी को भी आगे पीछे लिख लो, लेकिन आपको समझाने के लिए थोड़ा सा ये हमारे पास ये वाला पैटर्न बन गया। अब इसमें जो पहले वाली टर्म है उसका डेरिवेटिव आपको ये दिया हुआ है, इसका अगर आप डेरिवेटिव करोगे तो ये आएगा, यानी हमारा आंसर बनेगा one upon one minus x into में ई की पावर एक्स प्लस में के, यानी ई की पावर एक्स अपॉन में वन माइनस एक्स। तो ऑप्शन बनेगा इसमें हमारा फर्स्ट, फोर्टी फोर का ए। फोर्टी फिफ्थ क्वेश्चन में कहता है using integration by parts x cube into में लॉग एक्स, इसको इंटीग्रेट करो तो x cube into log x, तो लॉग एक्स हो गया फर्स्ट फंक्शन, ये हो गया सेकंड फंक्शन। तो first function as it is रखना है, सेकंड को इंटीग्रेट करना है तो ये बनेगा माइनस लॉग एक्स का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स और इसका इंटीग्रेशन एक्स क्यूब अपॉन में थ्री, और एक्स फोर अपॉन में फोर, एक्स फोर अपॉन फोर। इसको काटने के बाद ये एक्स क्यूब बनेगा। फिर इसका दोबारा से इंटीग्रेशन करेंगे तो एक्स की पावर फोर अपॉन में फोर, एक फोर ऑलरेडी है तो सिक्सटीन प्लस में के, तो आंसर में ये आएगा, ये आएगा प्लस में के। तो देखो यहाँ पर लॉग एक्स के साथ एक्स की पावर फोर अपॉन में सिक्सटीन निकाल रखा है कॉमन, तो इसने ऐसे कर रखा है यहाँ पर कि लॉग एक्स, क्योंकि जो ऑप्शन है इसमें से अभी कोई मैच नहीं कर रहा, तो यहाँ पर जो सिक्सटीन है ना, इन दोनों का जब एलसीएम आप लोगे, या आप सीधा सीधा x की power four upon sixteen common निकालो, यहाँ सिक्सटीन नहीं है तो आप इसको ऐसे लिख सकते हो लॉग फोर इंटू में लॉग एक्स इंटू में फोर एक्स की पावर फोर, ठीक है, और इसको लिख देंगे माइनस वन प्लस में के। अब देखो यहाँ पर x की power four upon sixteen four log x, अच्छा x की पावर फोर तो कॉमन निकाल दिया ना, तो वो तो हमें लिखना नहीं अंदर, तो सिर्फ यहाँ पर आ जाएगा आपके पास फोर, तो ये हमारा ऑप्शन बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स में लॉग, फिर लॉग एक्स बाय एक्स, इसको हमें इंटीग्रेट करना है। इंटीग्रेट करना है हमें log of log x by x. तो इसमें भी अब लॉग का जो फंक्शन होता है, लॉग का जो आर्ग्यूमेंट होता है, अगर वो सिंपल एक्स है तो ठीक है, अगर वो एक्स नहीं है तो उसी को टी पुट करो, यानी यहाँ पर ये जो लॉग एक्स आ रहा है इसको आप टी पुट करो। अब इसको अगर हम टी पुट करेंगे तो इसका डेरिवेटिव ये आ गया, तो डी एक्स की वैल्यू आ गई आपके पास x इंटू में डी टी। तो क्वेश्चन हमारे पास ये बन गया लॉग ऑफ, ये तो हमारा टी हो गया था, और डी एक्स की जगह x d t divided by x, इस x से ये कैंसिल, तो ये रह गया आपके पास लॉग टी इंटू में डी टी। अब जैसे लॉग एक्स का आपको डायरेक्ट इंटीग्रेशन बताया था, ऐसे लॉग टी का हो जाएगा, क्या आ जाएगा यहाँ पर टी इंटू में लॉग टी माइनस वन, और टी की जगह पर आप लॉग एक्स पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा log x into log of log x minus one plus में सी। अब देखो ऑप्शन आपके पास कौन सा है, लॉग एक्स बाहर, लॉग एक्स बाहर, log x minus one, log of log x minus one. यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है हमारे पास, यहाँ पर ये मिसप्रिंट हो रखा है, ठीक है। 46 का ऑप्शन नंबर सी है। यहाँ पर एक लॉग और आएगा, इधर जो ऑप्शन है इसमें एक लॉग और आएगा, log of log x minus one, log of log x minus one into में लॉग एक्स प्लस में सी या के। क्वेश्चन नंबर 47 में लॉग एक्स का होल स्क्वायर है इंटू में एक्स है, ये कह रहा है लॉग एक्स का होल स्क्वायर इंटू में एक्स। तो बाय पार्ट्स के अकॉर्डिंग चलेंगे, ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, तो first function as it is लिखेंगे, सेकंड का इंटीग्रेशन कर देंगे, माइनस फर्स्ट का डेरिवेटिव करेंगे तो ये टू आगे आ जाएगा, टू लॉग एक्स, फिर लॉग एक्स का भी डेरिवेटिव करना पड़ेगा आपको, चेन रूल लगाना प्रॉपर, और एक्स का इंटीग्रेशन आ जाएगा एक्स स्क्वायर बाय टू, इससे ये हो गया कैंसिल, टू से ये हो गया कैंसिल, तो अंदर बचा आपके पास खाली integration of log x into में एक्स। तो फिर से इसका इंटीग्रेशन करेंगे, बाय पार्ट फिर लगा दो, ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया, ठीक है। और इसका जब इंटीग्रेशन करेंगे तो ये बन जाएगा first function as it is, second का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का डेरिवेटिव और सेकंड का इंटीग्रेशन, इससे ये कैंसिल, फिर इस x का इंटीग्रेशन करेंगे तो ये आ जाएगा आपके पास log x, x square by two, ये माइनस ये माइनस प्लस हो जाएगा और इसका आ जाएगा integration x square by four plus में के, और ये वाली टर्म भी साथ साथ चलती रहेगी, तो लॉग एक्स का whole square into x square by two, अब यहाँ भी एक्स स्क्वायर बाई टू आ रहा है, यहाँ एक्स स्क्वायर बाई टू आ रहा है, यहाँ एक्स स्क्वायर बाई फोर आ रहा है, तो x square by two common निकाल लो। एक्स स्क्वायर बाई टू यहाँ इन दोनों में कॉमन निकल निकल रखा है, तो इसमें से हमारा ऑप्शन ये पहले वाले बनेगा, क्योंकि तीन टर्म यहाँ पर आ रही है, एक दो तीन, यहाँ पर भी तीन टर्म हमारी बनेगी। कॉमन निकाल के आप देखोगे यहाँ से एक्स स्क्वायर बाई टू हटा दूँ तो लॉग एक्स का होल स्क्वायर आ गया, यहाँ से हटा दूँ तो लॉग एक्स आ गया, यहाँ से हटा दूँ तो वन बाई टू आ गया। तो हमारा ऑप्शन बनेगा इसमें फोर्टी सेवन का ए। फोर्टी एट्थ क्वेश्चन में ये कह रहा है ऊपर ई की पावर x माइनस ई की पावर माइनस एक्स है, ई की पावर x माइनस ई की पावर माइनस एक्स है, और नीचे ई की पावर x प्लस ई की पावर माइनस एक्स है। तो यहाँ पर अगर आप नीचे वाले फंक्शन पे अगर गौर करो तो नीचे वाले फंक्शन का डेरिवेटिव आपको ऊपर दिया हुआ है। देखो ई की पावर x का डेरिवेटिव तो ई की पावर x ही होता है, ई की पावर माइनस एक्स का ई की पावर माइनस एक्स होता है, लेकिन माइनस एक्स की वजह से एक माइनस वन और आएगा तो ये बन जाएगा ऐसे। तो जब नीचे वाले फंक्शन का पूरा का पूरा डेरिवेटिव ऊपर है तो आंसर बन जाता है हमारा लॉग में। तो ये बन जाएगा लॉग ई की पावर x प्लस ई की पावर माइनस एक्स प्लस में सी। तो यह ऑप्शन बनेगा हमारा कौन सा बन रहा है, लॉग ई ई की पावर x प्लस ई की पावर माइनस एक्स, यानी ऑप्शन बन रहा है हमारा बी। क्वेश्चन नंबर 49 में कह रहा है कि मेथड ऑफ पार्शियल फ्रैक्शन आपको यूज़ करना है और इसको इंटीग्रेट करना है, तो थ्री एक्स अपॉन में x square minus x minus two. तो आप क्या करो, पहले इसके नीचे फैक्टर बना लो। तो फैक्टर इसके बनाएंगे तो एक बनेगा आपके पास x माइनस टू और एक बनेगा x प्लस वन। अब पार्शियल फ्रैक्शन में क्या होता है, इसको आप पुट करेंगे three x upon x minus two into x plus one, इसको पुट किया हमने यहाँ पर a upon x minus two plus b upon x plus one, इस तरह पुट करते हैं। इसका एलसीएम लेते हैं इस इस तरफ का, तो यहाँ से एलसीएम दोनों का कैंसिल हो जाता है, ए को यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देते हैं x प्लस वन के साथ और b को मल्टीप्लाई कर देते हैं x माइनस टू के साथ। अब आप ऐसी वैल्यूज़ पुट करो जिससे एक बार ये ज़ीरो हो जाए, एक बार ये ज़ीरो हो जाए। तो हमने पुट कर लिया x की जगह पर माइनस वन, तो इधर माइनस थ्री हो गया, ये ज़ीरो हो गया, माइनस वन और minus two minus three b, minus से माइनस कैंसिल, तो b की वैल्यू आ जाएगी वन। फिर एक बार आप पुट कर लो x की जगह पर प्लस टू, तो यहाँ आ गया टू थ्री जा सिक्स, टू प्लस वन थ्री, ये ज़ीरो हो जाएगा, तो a की वैल्यू मिलेगी यहाँ से आपको टू। अब इन दोनों वैल्यूज़ को यहाँ पर पुट कर देते हैं तो इंटीग्रेशन आ गया आपका two upon x minus one, x minus two, one upon x plus one. अब इन दोनों का इंटीग्रेशन लॉग में आ जाएगा, two log x minus two plus में log x plus one plus में के। तो देखो two log x minus two plus में लॉग एक्स प्लस वन, यानी ऑप्शन जो ए आ रहा है वही हमारा इसमें आंसर बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी में, फिफ्टी में कहता है कि आपके पास कि एफ डैश एक्स दे रखा है x minus one, f dash x दे रखा है आपको x minus one. The equation of a curve y equals to f x passing through the point one zero, point दे रखा है वन जीरो की जो इक्वेशन है वो इस पॉइंट से पास होगी। तो आपको इन चारों में से ऑप्शन बताना है कौन सा होगा। तो पीछे भी हमने जो क्वेश्चन किया था ऐसा इसी तरीके का, तो उसमें आपके पास जो पहली इक्वेशन है वो ये है। इससे आप इसका स्लोप निकाल के देखो, मतलब डेरिवेटिव निकाल के देखो, तो ये क्या बनेगा, d y by d x कितना बन जाएगा, ये आ जाएगा टू एक्स माइनस टू। अब लेकिन ये कह रहा है कि एक्स माइनस वन होना चाहिए, ये आ रहा है टू एक्स माइनस टू, तो ये हमारा ऑप्शन नहीं है। अब बी ऑप्शन है, उसमें क्या इक्वेशन है, y equals to x square by two minus x plus one. इसका डेरिवेटिव करेंगे तो आ जाएगा two x by two minus one, इससे ये कैंसिल, तो x माइनस वन, ये भी x माइनस वन, तो यहाँ से हमारा स्लोप बन रहा है। तो यहाँ पर अब ये जो पॉइंट है ना, ये आप चेक कर लो कि ये पॉइंट भी इसको सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं कर रहा। तो y की जगह अगर मैं जीरो रखता हूँ तो यहाँ पर रखेंगे वन बाई टू, यहाँ पर आ गया माइनस वन प्लस वन, इससे ये कैंसिल, तो जीरो और वन बाई टू तो बराबर नहीं होते, तो मतलब ये भी हमारा सॉल्यूशन नहीं है। जो तीसरी इक्वेशन है सी में, वहाँ कह रहा है y equals to x square by two minus x plus one by two, तो d y by d x तो इसका भी यही यही निकलेगा two x by two minus one, क्योंकि ये तो कॉन्स्टेंट है, जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर आप पॉइंट रख के देखते हैं, तो यहाँ रखना y की जगह zero, one by two minus one plus one by two, one by two one by two one हो जाएगा, वन में से माइनस वन करेंगे तो दोनों जीरो आ जाएंगे। तो यही हमारा जो पास जो है सी ऑप्शन है वही इसका सॉल्यूशन है। तो इसी क्वेश्चन के साथ ही जो एक्सरसाइज एट बी है वो भी हमने ख़त्म कर ली है। जो इंटीग्रल है, इंटीग्रल का पूरा कंसेप्ट हमने क्लियर कर लिया है। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। क्वेश्चंस आप लोग प्रैक्टिस, प्रैक्टिस कर सकते हैं और कोई डाउट होगा तो आप मुझसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। Thanks to all of you.